हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurveda beauty junction में। दोस्तों, जिस औषधि के विषय में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं वह बहुत ही रामबाण औषधि है। उस औषधि के फायदे जानकर आप हैरान रह जाओगे। दोस्तों, आपने अनेकों स्थानों पर उस औषधि को देखा होगा। खेत खलिहान में तो अक्सर उस औषधि को उगाया ही जाता है, परंतु आप उसके गुणों से भली भांति परिचित नहीं थे। इसी कारण से आप उसके औषधीय गुणों को नहीं जान पाए। मेरे बताए अनुसार यदि अब आप कहीं भी उस औषधि को देखें तो उखाड़ नहीं फेंकना है, बल्कि सुरक्षित रखना है तथा लोगों को सुरक्षित रखने के लिए जागरूक करना है। दोस्तों, उस औषधि को अनेकों स्थान पर वन तथा अनेकों स्थान पर सन वन के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, उसकी लंबाई तीन से चार फुट तथा अनेकों स्थानों पर पाँच फुट भी उसकी लंबाई हो जाती है। दोस्तों, उसके फ़ायदे बताने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। दोस्तों, शुरू करते हैं वन के फायदे, सन वन के फायदे। दोस्तों, जिन व्यक्तियों के बाल झड़ने की समस्या है, यदि वो व्यक्ति सन वन के फूल को लेकर उसका अर्क निकालकर उसकी एक चम्मच की मात्रा लेकर उसकी मालिश अपने सर पर करते हैं तो वह अपने उड़े हुए बालों को पुनः उगाने में कामयाब हो सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है। साथ ही मैं आपको बता दूं, जिन स्त्रियों के बालों की लंबाई कम है, यदि वो स्त्री सनवन के टेट को लेकर तथा उसके फूल को लेकर उसे अच्छी प्रकार से कूटकर उसको रात्रि को अपने सर पर और बालों में उसकी मालिश करते हैं तो वह उनके छोटे बालों को जल्द से जल्द लंबा करने के लिए कारगर सिद्ध होगा। तकरीबन उनके बालों की लंबाई बढ़ने में एक महीने का टाइम अवश्य लग जाएगा। साथ ही मैं आपको बता दूं, यदि नाक से रक्तस्राव, नक्की छूटने तथा उनके फोड़ा फुंसी में यदि इसके फूल का सेवन किया जाए तो यह भी उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है। इसके फूल को खाने से भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। साथ ही मैं आपको बताऊं, और स्त्रियों के श्वेत प्रदर रोग में यदि इसके फूल, पत्ती तथा जड़ का सेवन किया जाए तो यह स्त्रियों के श्वेत प्रदर को रोकने की समस्या के लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है। धन्यवाद साथियों, यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।